मैं Christopher Nolan के बारे में बात कर रहा हूँ। कुछ लड़कों की बचपन की कारनामों से पता चल जाते कि लड़का बहुत आगे जाएगा। उनका फर्स्ट रिलीज short film था Doodlebug. जब ये फिल्म रिलीज़ हुआ था तब बहुत सारे लोगों ने समझ लिया था कि लड़का बहुत दूर जाने वाला। हम लोग मेमेंटो, इंसेप्शन, इंटरस्टेलर या डान किक को छोड़ो, अब जब टेनेट देखते उनका लास्ट रिलीज फिल्म था टेनेट, मतलब क्या थॉट है और क्या साइंस है इसके अंदर। Hello guys, this is Pijush Ghosh, welcome to my channel. Christopher Nolan ने लंदन यूनिवर्सिटी में इंग्लिश लिटरेचर में पढ़ने के टाइम इस Doodlebug short film को बनाया था। जिस किसी ने भी इस short film को देखा था सभी ने उनका शुक्रिया अदा किया था, क्योंकि ये फिल्म जब आप देखोगे 27 इयर्स का एक लड़का जब इस तरीका सोच सकते हैं तब भी, तब इस लड़के के लिए आज के ज़माने में जो फिल्म बना रहे हैं आप Christopher Nolan ने, ये तो सही है। इस Doodlebug film में एक ही कैरेक्टर है, मतलब वो भी कैरेक्टर किया था उसका कॉलेज फ्रेंड, दोस्त ने एक कैरेक्टर निभाया था। आज मैं इस Doodlebug film के बारे में थोड़ा बात करने जा रहा हूँ। ये फिल्म जब शुरू होते हम लोग देखते हैं दो आंखें इधर उधर घूम रहे, जैसे कि किसी को शायद ढूंढ रहे। इसके बाद हम लोग एक इंसान को देखते जो हाथ में जूते लेकर एक सीरियस पोजीशन में बैठा है। अचानक वो इंसान जूते लेकर ज़मीन के ऊपर गिर पड़ते, शायद किसी को मारने की कोशिश कर रहा है। उसके बाद उसने जब जूता उठा के देखते हैं ना, देखते कुछ नहीं है। तब उसके शरीर में और भी गुस्सा ज़्यादा बढ़ जाते हैं और वो हाथ में जूते लेकर डेस्परेट हो जाते हैं पूरे के पूरे। अब साइड में रखा था एक टेलीफोन, अचानक बज जाते हैं। अब उसने फटाक से जाकर वो रिसीवर उठा के एक पानी के अंदर रख देता है। मतलब वो पूरी की पूरी डिस्परेट के साथ अब किसी को ढूंढ रहे। इसके बाद उसने जूते लेकर रूम की इधर से उधर, इधर से उधर करते, बट कोई भी चीज़ उसके हाथ में नहीं लगता। अब, अब वो और भी बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाता है, जाके कोने में बैठ जाता है। उसके बाद एक छोटा सा कपड़ा उसके नज़रों में आते हैं। अब उसने वहाँ जाके छोटे से कपड़े को हटाते हैं और हम लोग देखते हैं कि एक और भी छोटा इंसान है, वो भी देख रहे हैं। अब जिस तरीके से वो छोटा इंसान इधर उधर भटक रहा, अब इसने भी, ये भी इधर उधर भटक रहे। मतलब इस छोटे इंसान ने जो भी कर रहा है ये भी वही कर रहे। तब हम लोग थोड़ा टाइम के बाद देखते उस छोटा इंसान ने किसी को मारने के लिए ज़मीन के ऊपर ऐसे गिर पड़ते हैं, जैसे कि किसी को मार रहे हैं। ठीक दो सेकंड के बाद अब इस इंसान ने जो मेन कैरेक्टर है उसने भी उसके ऊपर गिर पड़ते हैं। अब हम लोग देखते हैं ठीक जो मेन कैरेक्टर था उसके पीछे दो आंखें जैसे कि निकल रहे। अब देखते हैं एक फेस है। अब जस्ट और भी दो सेकंड के बाद उस इंसान ने अब मेन कैरेक्टर जो था उसे भी दबोच लेते हैं।
फिल्म यहीं पे ख़त्म हो जाती है गाइस। तो आप लोग क्या समझे क्या? अगर आप सोचो कि मैं बड़ा हूँ, ये गलत है भाई। इस दुनिया में हर किसी का बाप होते हैं, लोग दूसरे से छीन के तब बड़ा होते हैं, यही सही है। हर लोग, हर इंसान, कोई भी पोजीशन आप जाके देख लो, हाँ रास्ते सही है, अगर उस पोजीशन से अगर कोई नहीं हटा तब जाके आप वहाँ पे जाके बैठोगे ना। अगर वो वहाँ से हट गया तब आप जाके वहाँ बैठोगे, यही होता है भाई। ये था Christopher Nolan का फर्स्ट short film जो था उनका थॉट। तो आज हम लोग 2020 में जब टेनेट रिलीज़ हुआ था, टेनेट फिल्म का मेन थॉट था क्वांटम फिजिक्स, जो इंडिया पे बनी थी क्वांटम फिजिक्स। अब इसके ऊपर ये फिल्म था टेनेट। और एक बात गाइस, इंडिया का फर्स्ट 100 करोड़ बॉक्स ऑफिस था गजनी फिल्म। इस गजनी फिल्म का भी थॉट Christopher Nolan का सेकंड फिल्म मेमेंटो, उनसे कॉपी। 2020 में टेनेट के बाद अब 2023 में एक फिल्म आ रहा है जिसका नाम है ओपेनहेइमर। इस फिल्म में हॉलीवुड का बहुत बड़े बड़े एक्टर है, जैसे कि जूनियर रॉबर्ट डाउनी और मैट डेमन करके भी और भी कुछ आर्टिस्ट है। तो ये तो होंगे ही बस भाई, वो नोलान है, अगर किसी के अप्रोच करेगा वो तो ना तो नहीं करेगा। ओके गाइस, मैं इसके बाद कुछ बेस्ट ईरानियन फिल्म के बारे में बात करेंगे। अगर आप लोग देखना चाहते हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए। एक्चुअली आप लोगों की सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है, इससे मुझे बहुत ही हेल्पफुल होगा। अगर आप लोग मेरा आने वाले वीडियो के बारे में जानना चाहते हो तो प्लीज़ मेरे चैनल ke sath rahiye, और मैं आप लोगों को ट्राई करूँगा कुछ ना कुछ सिखाने के लिए। और मेरा नेक्स्ट कुछ वीडियो आने वाला है ईरानियन फिल्म के बारे में। ओके गाइस, आज के लिए बस इतना ही। ओके टाटा, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। ओके टाटा, जय हिंद।